So hey everyone you watching KS Electrical YouTube channel और हमारे youtube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की video four way extension board के ऊपर होने वाली है, जिसे हम आसान भाषा में चार सॉकेट और एक स्विच वाला EXTENSION BOARD भी बोल सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं हमारे पास ये चार सॉकेट और एक स्विच वाला EXTENSION BOARD है। तो आज हम आपको इसकी WIRING करना सिखाएंगे। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और हम हम आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझाएंगे। न्यूट्रल वाली वायर कहाँ लगनी, फेस वाली वायर कहाँ लगनी है, कौन से कनेक्शन कहाँ करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, हमारा ये वाला टर्मिनल ये वाला टर्मिनल है, ठीक है, यहाँ से हम एक वायर कनेक्ट करेंगे, ठीक है जी। यहाँ से हमने एक वायर कनेक्ट की, ठीक है जी, वो दोस्तों हमारी यहाँ पर लग जाएगी, ठीक है जी, सेकंड सॉकेट में लग जाएगी यहाँ पर, ठीक है जी। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद दोस्तों हमने यहीं से एक और वायर लेनी है, ठीक है जी, जो यहाँ थर्ड सॉकेट में लग जाएगी। ऐसे ही दोस्तों हमने थर्ड सॉकेट से एक वायर लेनी है जो फोर्थ सॉकेट में लग जाएगी। और अब आप देख सकते हैं हमारी चारों सॉकेट के एक एक टर्मिनल आपस में कॉमन हो चुके हैं। और इसी प्रकार हम दूसरे वाले टर्मिनल जो ये वाले खाली बचे हुए हैं इनको भी आपस में कॉमन करेंगे। तो यहाँ से हम एक वायर लेंगे, वो वायर यहाँ पर सॉकेट में लग जाएगी, ठीक है जी। और यहीं से दोस्तों हम एक और वायर लेंगे जो यहाँ पर सॉकेट में लग जाएगी, ठीक है जी। और यहीं से दोस्तों एक और वायर लेंगे जो हमारे यहाँ पर टर्मिनल में लग जाएगी। और अब आप देख सकते हैं हमारे ये हमारे ये चारों टर्मिनल आपस में कॉमन हो चुके हैं। और इसी तरह हमारे ये टर्मिनल जो दूसरे वाले जिसमें हमने लाल कलर की वायर जोड़ी, रेड कलर की वायर जोड़ी, वो भी आपस में कॉमन हो चुके हैं। तो अब अब दोस्तों हमारा स्विच ये जो जो बाकी स्विच खाली बचा है इसके हम कनेक्शन करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्विच से एक वायर लेंगे, यहाँ स्विच से एक वायर लेंगे, ठीक है जी, जो हमारी वायर सीधी आकर यहाँ पर सॉकेट में लग जाएगी, ठीक है जी, यहाँ पर सॉकेट में लग जाएगी। अब दोस्तों क्या है, अब हमारा ये वाला टर्मिनल जो खाली बचा हुआ है, तो अब अब देख सकते हैं हमारी ये दो मेन वायरें आ रही हैं दोस्तों, ये फेज़ हो गया और ये हमारी आ गई न्यूट्रल, ठीक है जी, ये हमारी न्यूट्रल आ गई और ये हमारा आ गया फेज़। अब दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या रहती है कि हम फेज़ और न्यूट्रल को कहाँ पर जोड़ें। तो आप एक बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा कि जब भी आप कोई EXTENSION BOARD की WIRING कर रहे हो या EXTENSION BOARD तैयार कर रहे हो, उसमें आपने ख़ास बात का ध्यान ये रखना है कि जो आपकी फेज़ वाली वायर है, आपने क्या करना है, आपने टेस्ट पेन की मदद से पहले चेक कर लेना है आपकी फेज़ वाली वायर कौन सी है, न्यूट्रल वायर वाली न्यूट्रल वायर कौन सी है, ठीक है जी। जो फेज़ वाली वायर होगी दोस्तों उसमें क्या होगा, उसमें आपके करंट आता है, न्यूट्रल वाली वायर में अर्थिंग आती है। तो आपने क्या करना है, जो आपकी फेज़ वाली वायर होगी उसको अपने यहाँ पर स्विच में कनेक्ट कर देना है, ये वाला जो टर्मिनल है यहाँ पर आपने कनेक्ट कर देना है, ठीक है जी। तो और आपकी जो न्यूट्रल वाली वायर बची है, न्यूट्रल वाली वायर को आपने क्या करना है, यहाँ से लेना है, आपने आपने यहाँ पर कनेक्ट कर देना है, ठीक है जी, यहाँ पर सॉकेट के यहाँ पर कनेक्ट कर देना है। आप चाहे यहाँ कर दे, यहाँ कर लीजिए, यहाँ कर लीजिए, यहाँ कर लीजिए, कहीं भी कर लीजिए। और अब आप देख सकते हैं आपके जो फेज़ वाले कनेक्शन है वो स्विच पे आ गए हैं। जब आप स्विच को ऑन करेंगे स्विच ऑन होगा आपका तो दोस्तों क्या होगा, आपका जो फेज़ यहाँ पर आ रहा है स्विच ऑन होने से यहाँ पर फेज़ आ जाएगा, जिसमें क्या होगा, यहाँ से आपके चारों सॉकेट में कनेक्ट हो जाएगा। तो न्यूट्रल तो दोस्तों हमेशा कॉमन होती है, न्यूट्रल आपकी यहाँ पर आ गई, इसका मतलब है जब आपने स्विच ऑन किया आपका फेज़ आ गया और न्यूट्रल आपकी कॉमन आ रही है, तो इससे क्या होगा, आपका बोर्ड वर्क करने लग जाएगा। आप कोई भी अपनी इलेक्ट्रिसिटी की चीज़ चलाएंगे तो दोस्तों वो काम करने लग जाएगी। और जब आप स्विच को बंद कर देंगे तो दोस्तों आपका बोर्ड बंद हो जाएगा, ठीक है। और आपका मान लीजिए कभी कभार कोई सॉकेट ख़राब हो जाती है तो आप उसको स्विच बंद करके आसानी से चेंज कर सकते हैं। और आज की आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.